अब हम आपको self proning की विधी बताते हैं, इसके लिए हमें तीन जगे पिलो रखने हैं, हमें self proning में करना क्या है, हम पेट के बल लेटेंगे, लेकिन ऐसे नहीं कि सीधे हम पेट के बल लेट जाएं, क्योंकि ऐसा किया, तो हमारा पेट दबेगा, और पेट का movement effect हो जाएगा, वो क्यों important है कि पेट ना दबे, जब हम सांस लेते हैं, तो chest और पेट के बीच में diaphragm होती हैं, और जो diaphragms का movement होता है, उसका बहुत भारी contribution होता है हमारी breathing में, तो अगर पेट दबा, तो वो diaphragm का movement effect हो जाएगा, और उससे ultra effect आ जाएगा, तो ऐसा हमें कदापी नहीं होने द रखते हैं, एक ये बिल्कुल पैर की तरफ, देखिए ये है pillow, जो बिल्कुल पैर की तरफ है, ये उतना important नहीं है, सबसे important pillow है, दो या तीन या चार आपको लेने पड़ेंगे, depending on the size of your pillow, जो की हमारी pelvis, जो ये है, hip bone हम जिसे कहते हैं, इस hip bone के नीचे आएगे, ध्यान पेट का जो lower most portion है, जिसको हम hip bone कहते हैं, ये pillow पे आएगी, और तीसरा pillow होगा, हमारे head end की तरफ, जो हमारी upper chest को support करेगा, तो proning position में जाने के बाद, हमारी upper chest एक pillow पे supported होगी, हमारी जो ये hip bone है, ये दो या तीन या चार, depending on thickness of pillow, उस पे supported होगी, और पैर हमारे नीचे की त दबना चाहिए, और आपकी position हो जाने के बाद, पेट और बेड के बीच में, एक हाथ जा पाना चाहिए, जो ensure करेगा कि आपके पेट का movement ठीक हो रहा है, अब मैं इसको करके दिखाता हूँ, मैं जुका, पेशन तो लेटा होगा, तो वो लेटी position में भी कर सकते हैं, मैं उपर लिया, लेट करके, थोड़ा सा मैंने उसको adjust किया, अब मेरा pelvis का portion, hip bone वाला portion, pillows के उपर है, पेट बिलकुल फ्री है, अब ये chest वाले तक्ये को मैंने थोड़ा सा अपनी तरफ लिया, और इसको यहाँ पर, जो मेरी upper chest है, इस पे कर लिया, यहाँ पर, अब आप देख से मेरा पेट हिल रहा है, तो पेट के movement में कोई restriction नहीं, यह सबसे एहम चीज है, कि हमारा पेट नहीं दबना चाहिए, और जो तीसरा pillow है, वो मेरा पैर की तरफ है, आप देख लीजे, मैंने अपने पैर जो है, वो pillow's पे support किये, उसको आप थोड़ा बहुत आगे पीछे कर आप या तो सीधा इसको थोड़ा ऊपर लेके, अपनी थोड़ी जो है, वो इस पे support कर सकते हैं, देखे ऐसे हो गया, या दूसरा option है, कि आप थोड़ा सा इसको नीचे करें, और हमने दोनों अपने हाथ ऐसे ले लिए, और हमने हाथ पे इसको support कर लिया, और oxygen है लगी है, तो मास्क लगा है, तो मास्क भी लगा हुआ हो सकता है, और अगर nasal cannula है, तो वो भी लगा हुआ हो सकता है, या मैंने अपने सर को ऐसे कर लिया, या मैंने अपने सर को ऐसे कर लिया, या फिर इसको हटा के मैंने इसको इसके उपर कर लिया, तो आपको चुकि दो घंटे तक लेटना है तो आप बीच बीच में इसकी पोजिशन चेंज कर सकते हैं आप हाथों की पोजिशन जो है वो आपको comfortable रखनी है आप यहां भी रख सकते हैं आपने एक हाथ side of the body में कर लिया दूसरे को थोड़ा आगे पीछे कर लिया इसको इधर कर लिया इसको आगे पीछे कर और बीच बीच में आप थोड़ी बहुत position चेंज कर सकते हैं बीच में अगर संभव हो अगर आपको ठकान ना हो और ऐसा करने पर आपका oxygen ना कम हो रहा हो तो आप थोड़ी देर के लिए बीच में chest को ऐसे उठा करके deep breathing की exercise भी कर सकते हैं और फिर आप वापस आ सकते हैं ध chest के नीचे pillow है मेरी pelvis के नीचे hip bone के नीचे pillow है और पैर के नीचे pillow है और मेरे पेट और bed के बीच में जगए है अब ideally दो तीन घंटे अगर आप इस position में लेख सकें तो आप देखेंगे आधे गंटे के अंदर ही आपके saturation में 5-10% का improvement आ जाएगा दो तीन चार घंटे आप इ और ये पैर वाला pillow भी हटा दिया और अब मैं left lateral position में आगया मेरी left side down है मैं left lateral position में आगया हाथ को यहां रख सकता हूँ यहां रख सकता हूँ जैसे चाहें साल पे रख सकता हूँ जिस में मुझे comfortable लगे अब मैं 2 घंटे left lateral position में लेटने की कोशिश करूँगा उसके बार फ और अब मैं right lateral position में आ गया तो मैं अब right lateral में 2 घंटे लेटने के बाद अब हम सीधे हो सकते हैं अपने back के बाल लेट सकते हैं और इस position में हम थोड़ी सी breathing exercises कर सकते हैं थोड़ी देर या फिर हम धीरे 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 उठके बैठ सकते हैं और उठके बैठके चौक्री मार के बैठे हैं ऐसे क्योंकि उससे हमारी lung capacity कम होती है अपने को पूरा जितना सीधा हो सकता है और जितना chest को पीछे कर सकते हैं थोड़ा सा ऐसे movement कर ले थोड़ा shoulders को उपर नीचे movement कर ले थोड़ा ऐसे इससे भी हम लोग cardiac patients में यह position अक्सर यूज करते हैं तो इससे भी आपको support लेके बैठने में थोड़ा सा मदद मिलेगी तो एक दो घंटे back पे लेटना या सीधा तो दो घंटे prone यानि पेट के बल दो घंटे left lateral दो घंटे right lateral फिर एक दो घंटे बैठे हुए या back पे लेट एक particular position में best oxygen में शलता है तो उस position को आप ज्यादा समय के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं मैं फिर दोराना चाहूंगा कि यह जो self proning है यह कोई magic bullet नहीं है number one number two यह oxygen का या ventilator का या ICU care का कोई sure shot alternative नहीं है यह हर घर में आसानी से बिना किसी equipment के बिना किसी expenditure के कर सकी जाने वाली proved scientifically proved effective एक method है और इसको जैसे ही आपका saturation कम होना शुरू करे अगर आप इसको इस्तेमाल करने लगें तो तुरंत आपको 5-10% का oxygenation में improvement मिल जाएगा जिससे हो सकता है आपको oxygen लगाने की जरूरती ना पड़े एक या जब तक आप oxygen या bed का रिदमेंट करते तब तक कम से कम आपका saturation improve हो जाएगा और अगर oxygen भी आप लगानी पड़ी तो हो सकता है उसकी मात्रा हमें कहीं कम इस्तेमाल करनी पड़े जो आज की तरीक में बहुत important है तो यह self-proning एक scientifically proved method है ICU में पूरी दुनिया में ventilated patients में इसका इस्तेमाल होता है और जहाँ जहाँ research हुई है तीन चौथाई से ज़्यादा patients में इससे significant benefit prove हुआ है in fact it has been proved कि यह ICU patients में death rate को कम करता है तो जो इतना well proved method है उसका हम घर पे इस्तेमाल क्यों न करें कुछ लोगों ने पूछा कि जिनका अभी oxygen गिरना नहीं शुरू हुआ लेकिन वो अभी COVID से पीडित हैं क्या वो भी कर सकते हैं तो कर सकते हैं इसमें कोई नुकसान नहीं है इसका proper application तो उनके लिए है जिनका oxygen गिरना शुरू हो गया बट दूसरे लोग भी अगर belly down right lateral left lateral बैठा इस position में change करते रहेंगे तो कोई नुकसान नहीं होगा फाइदा भले ही हो सकता है चार-पांच conditions हैं जिसमें pruning नहीं करनी है एक तो गर्बवती महिलाएं उनको यह नहीं करना है जो लोग बहुत ज़्यादा उबीज हैं और उनकी belly बहुत आगे पेट है तो उनके क आपको कुछ heart failure की problem ना हो जाए अगर आपकी spine की कोई major problem है कोई spine की आपको spondylosis या spine की कोई prolapse disc वगरा की problem है आपको hip bone का कोई operation हो चुका है पैर में किसी bones वगरा का fracture है या किसी चीज का operation हो चुका है तो क्रपया यह ना करें क्योंकि हो सकता है कहीं उन fracture repair sites को कहीं इससे क्योंकि उस समय पेट थोड़ा फूला होता है तो तुरंत बात करने से आपको उल्टी आने की या इस तरह की संभाव ना हो सकती है दूसरा अगर ऐसा करने पर आपको कोई discomfort हो रहा है बहुत तकलीफ हो रही है तो फिर आप ऐसा ना करें कई बार लोगों ने report किया है कि जै एजस्ट हो जाते हैं और वो खांसी कंट्रोल हो जाती है